Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, ABFRL Aditya Birla Fashion And Retail Limited की ओर से जून क्वार्टर के फिनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, हम लोग पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। नंबर करोड़ में है, इनकम है 3256 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 2916 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 2905 करोड़ का इनकम था, जो कि quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस कंपनी का 3458 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 3177 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 2771 करोड़ का एक्सपेंस हुआ है, जो कि quarter on quarter year on year में इंक्रीज है, लेकिन यहाँ पे इनकम ज़्यादा एक्सपेंसेस हुआ है, जिसके कारण कंपनी को लॉसेस हो रही है, जो कि इस बार का ऑपरेटिंग लॉस है 201 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 259 करोड़ का लॉस था और जून 22 क्वार्टर में 135 करोड़ का प्रॉफिट था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में लॉसेस रिकवर किया, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट लॉस 161.6 करोड़ का लॉस है, पिछले क्वार्टर में 194 करोड़ का लॉस था और जून 22 क्वार्टर में 94 करोड़ का प्रॉफिट था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में लॉसेस रिकवर है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला है। ईपीएस 1.47 रुपीज़ का निगेटिव में है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में रिकवर है, ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिल रही है। सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें, मधुरा फैशन एंड लाइफस्टाइल और पैंटालून्स, इन दोनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, जो कि एवरेज है, क्योंकि कंपनी का रेवेन्यू तो अच्छी ग्रोथ हो रहा है, लेकिन प्रॉफिट में गिरावट, लॉसेज जो है इस बार बहुत ज़्यादा फॉल हुआ है ईयर ऑन ईयर में। अगर हम इसके स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करेगा तो नंबर जो है करोड़ में है। इनकम है 3045 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 2684 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 2802 करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter year year on year दोनों में इंक्रीज किया है, लेकिन एक्सपेंसेस 3110 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 2859 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 2639 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस इंक्रीज किया, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 65 करोड़ का लॉस है, पिछले क्वार्टर में 175 करोड़ का लॉस था और जून 22 क्वार्टर में 163 करोड़ का प्रॉफिट था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में लॉसेस रिकवर किया, ईयर ऑन ईयर में देखिए तो बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट लॉस 48.6 करोड़ का लॉस है, पिछले क्वार्टर में 128 करोड़ का लॉस था और जून 22 क्वार्टर में 123 करोड़ का प्रॉफिट था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में रिकवर किया है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया, डाउन देखने को मिला है। ईपीएस 0.5 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में रिकवर है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला है। तो गाइस, कंपनी का जो रिजल्ट निकल के आया है बहुत ही एवरेज, उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं कर पाई है, क्योंकि गाइस कंपनी को क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो तेजी है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट में बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.